Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.
कनाडा में भारत की कोविड वैक्सीन पहुंच चुकी है। ये एक बहुत बड़ी खबर है और कनाडा के प्राइम मिनिस्टर और कनाडा के प्रीमियर्स तमाम सूबों के वो एक तरह से रिलीफ महसूस कर रहे हैं। अभी पिछले हफ्ते ही काफ़ी स्ट्रेस था कि कनाडा में वैक्सीन की बहुत कमी है। अब भारत की तरफ से दो मिलियन वैक्सीन का कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है और पाँच लाख वैक्सीन आज लैंड कर चुकी है। और इसके साथ साथ हम बातचीत करेंगे जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन के हवाले से भी, जो कनाडा में अप्रूव हो गई। यूं कनाडा में अब वैक्सीन के हवाले से जो बेचैनी पाई जा रही थी वो अब धीरे धीरे कम हो रही है। देखने वाली बात यह है कि आने वाले दिनों, हफ्तों, महीनों में ये वैक्सीन कितनी तेज़ी से कैनेडियंस तक पहुंचती है, ये इसका अल्टीमेट गोल है और यही गोल होना चाहिए। आज के बिला तकल्लुफ़ तजज़िया में इसके साथ साथ बातचीत होगी ब्रैम्पटन में एक बहुत बड़े वायलेंस के कॉन्टेक्स्ट में, बिकॉज़ यहाँ पर कनाडा भारत की सॉलिडरिटी की एक रैली लास्ट वीकेंड पर हुई और उसमें मैं भी एज अ रिपोर्टर शरीक था और जो वायलेंस वहाँ पे देखा वो अनबिलीवेबल है। यकीन नहीं आता कि ये कनाडा अब वो वाला कनाडा, हमारा प्यारा कनाडा है जो हुआ करता था, लेकिन हम सब ने उसको वापस अपनी असल हालत में लाना है। बहुत ही अफसोसनाक खबर है, म्यांमार से प्रोटेस्ट जारी थे और प्रोटेस्टर्स पर पुलिस ने गोली चलाई है। 38 के करीब लोग जो अब तक की खबरें आई हैं हलाक हो चुके हैं और ये एक बहुत ही लम्हा फ़िक्रिया है इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए। पाकिस्तान में सेनेट के इलेक्शन जो एक बाई इलेक्शन की एक सीट थी उसमें एक बहुत बड़ा सेटबैक इमरान खान की पार्टी को हुआ। यूसुफ रज़ा गिलानी वो सीट जीतते नज़र आ रहे हैं, जबकि हुक्मरान जमात पीटीआई का ये कहना था कि वो ये सीट आसानी से जीत जाएंगे, लेकिन वो ये सीट बड़ी ही आसानी से हार गए हैं। ये हैं आज के बिला तकल्लुफ़ तजज़िया के हमारे सब्जेक्ट्स, टॉपिक्स। सबसे पहले बात हम करते हैं कोविड वैक्सीन की भारत से कनाडा में जो एक तरह से वेलकम हो रहा है। और अभी प्राइम मिनिस्टर ने दो रोज़ पहले ही कहा कि वो looking forward to have vaccine from India. एक बहुत ही छोटा सा video clip prime minister Justin Trudeau का आपके साथ शेयर करते हैं।
Has now approved yet another vaccine option. This morning, Health Canada authorized the AstraZeneca Oxford COVID 19 vaccine, as well as the Serum Institute of India's version, Covishield.
तो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो दो तीन रोज़ पहले टेलीविज़न पे कह रहे हैं कि सीरम इंस्टीट्यूट की भारत से वैक्सीन पाँच लाख आने वाली है और मज़ीद वैक्सीन भी आ रही है, ऑन द वे है। बहुत ही बड़ा रिलीफ है प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो के लिए भी और कैनेडियन अवाम के लिए भी। ये एक बहुत बड़ी खबर है और ख़ास तौर पर जो यहाँ पर हमारा भारतीय डायस्पोरा रहता है उनके लिए भी एक बहुत बड़ा खुशी का मुकाम है कि भारत से वैक्सीन की एक बहुत बड़ी तादाद यहाँ पहुँच रही है और ये वैक्सीन यहाँ पर अप्रूव हुई है इंडिपेंडेंट तरीके से। और इस सिलसिला में जो बहुत सारे यहाँ के पॉलिटिशियन भी इसका स्वागत कर रहे हैं। यहाँ की मिनिस्टर अनीता आनंद उन्होंने अपनी ट्वीट में कहा, उन्होंने कल ही अपनी ट्वीट में कहा है, this this week Canada will receive another 944,000 doses of COVID-19 vaccines, 444,600 doses of Pfizer's Canada, and 500,000 doses of uh, AstraZeneca Covishield doses are uh, en route to Canada from the Serum Institute, India, and will arrive tomorrow. ये उन्होंने कल कहा, आज वैक्सीन पहुंच चुकी है। ये एक बहुत बड़ी ख़बर है और इससे बहुत बड़ा मैं समझता हूँ एक रिलीफ हो रहा है यहाँ के हमारे जो कैनेडियंस हैं उनको भी। इसके साथ साथ हम बातचीत करेंगे आगे चलकर यहाँ पे जो सूरत हाल कॉम्प्लेक्स हो रही है उस पर भी, लेकिन इससे पहले जो हमारे मिनिस्टर्स यहाँ पे स्वागत कर रहे हैं, एक ऐसा ही ट्वीट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ मिस्टर नादिर पटेल का, जो हमारे एम्बेसडर हैं कनाडा के भारत में। उन्होंने कहा कि ये उन्होंने कुछ दिन पहले ट्वीट दिया था, जो मिस अनीता आनंद की ट्वीट को रिस्पॉन्ड करते हुए उन्होंने कहा था, Miss Anita Anand is minister in Canadian government. तो नादिर पाटिल जी ने कहा कि Canada has reached agreement for 2 million doses of Covishield with Serum Institute India. Deliveries begin in coming days. Huge thanks to India uh, playing a critical role ensuring global access to COVID-19 vaccines. बहुत ही अच्छा मैसेज दिया कनाडा के एम्बेसडर टू इंडिया ने। इसमें उन्होंने कहा कि ये बहुत बढ़िया जेस्चर है इंडिया का कि इस जो एक ग्लोबल क्राइसिस है और इसमें कनाडा भी गुजर रहा है, उसमें भारत ने किस तंदही के साथ, कितनी तेज़ी और जल्दी के साथ हमें रिस्पॉन्ड किया और हमें वैक्सीन भारत से आ रही है।
एक और ट्वीट मिनिस्टर कैथरीन मैकेना की भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ यहाँ पे। तो मिनिस्टर कैथरीन का कहना है, amazing deliveries of 2 million doses of Serum Institute India vaccine coming in days. Thanks Nadir Patel, Ambassador of Canada to India. बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं मिनिस्टर्स भी और प्राइम मिनिस्टर ऑफ कनाडा भी और कैनेडियन अवाम भी। एक बहुत ही अहम ख़बर है क्योंकि पिछले दिनों आ, कुछ टेंशन कनाडा और भारत के बीच में कुछ बढ़ी थी। वो टेंशन थी फार्मर्स प्रोटेस्ट के कॉन्टेक्स्ट में। प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने एक दो तर तुर्श बातें कर दी, यहाँ के और पॉलिटिशियन ने भी कर दी और उससे एक सर्द मेहरी की फ़ज़ा कायम हुई थी। लेकिन अब वैक्सीन के आ जाने से एक बहुत ही बड़ी खबर है और जो यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स एक तरह से उस दोस्ती को ख़राब, यानी कनाडा इंडिया की दोस्ती को ख़राब करना चाहते थे, उनके मुंह पे एक तरह से तमाचा है बहुत बड़ा कि अब दोनों प्राइम मिनिस्टर भी एक दूसरे के साथ बातें कर रहे हैं और शुक्रिया अदा कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो भी, यहाँ के मिनिस्टर्स भी शुक्रिया अदा कर रहे हैं, अवाम भी शुक्रिया अदा कर रहे हैं। इसी शुक्रिया के सिलसिला में भारतीय डायस्पोरा ने लास्ट वीकेंड पे एक रैली यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ की और उस रैली का मकसद था यही जो वैक्सीन आ रही है, जो अब आना शुरू हो चुकी है, उसके लिए दोनों मुल्कों की सॉलिडेरिटी और फ्रेंडशिप के लिए अपना जेस्चर शो करें। मगर ये तो पीसफुल रैली का एक फ्रेंडली जेस्चर था, लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं उन्होंने जिस तरह की बदतमीज़ी की, जिस तरह की हरकतें की, जिस तरह उन्होंने तोड़ फोड़ करने की कोशिश की, भारत के झंडे गाड़ियों से उतार के फेंके, इसी सिलसिला में सोशल मीडिया पे बहुत शोर चल रहा है कई दिनों से और मेयर ब्रैम्पटन मिस्टर ब्राउन को बहुत सारी ट्वीट्स भी जा रही हैं, बहुत सारे Facebook मैसेज भी जा रहे हैं, ईमेल्स भी, पुलिस में रिपोर्ट्स भी हो रही हैं। तो मेयर पैट्रिक ब्राउन ने सोशल मीडिया पर ही लोगों से बातचीत करते हुए कहा कि हम इसका शदीद नोटिस लेंगे। इस सिलसिला में सोशल मीडिया पर उन्होंने जो बात लिखी वो आपके साथ शेयर करते हैं। उन्होंने धर्मा जैन जी को मुखातब करते हुए बात लिखी। उन्होंने कहा, Dharma Jain, I would add there is no political interference on police investigation, but I can assure you the Peel Police and Chief Nish take videos of violence very seriously. ये वो बात कर रहे हैं और खुल के कर रहे हैं। अब वो जो वायलेंस का वीडियो है, एक छोटी सी झलक आपको मैं दिखाता हूँ। इस तरह की बहुत सारी वीडियोस हैं इस वक्त वायरल हो रही।
ये है वायलेंस का एक वीडियो। अब हम आते हैं जो सूरत हाल है म्यांमार की। बैनुल अक़वामी सतह पे बहुत टेंशन है, कई हफ्तों से वहाँ पे कू हो चुका है और कू के बाद धीरे धीरे आयरन फिस्ट जो वहाँ की आर्मी जनता है वो अपनी कायम कर रही है। और आज ही की दुख भरी खबर ये है कि वायलेंस पुलिस की तरफ से और लॉ इन्फोर्समेंट की तरफ से निहत्थे शहरियों पर हुआ वहाँ पर, और 38 से ज़ायद लोगों के मारे जाने की अब तक इतलात आ चुकी हैं। इस सिलसिला में हम म्यांमार टेलीविज़न की कर्टिसी के साथ उस जो घटना हुई उसका एक वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करते हैं। म्यांमार में बहुत ही गंभीर सूरत हाल है और लोग हर रोज़ वहाँ पे मर रहे हैं, उन पर फ़ौजी जनता अटैक कर रही है और लोग सिर्फ़ और सिर्फ डेमोक्रेसी की रेस्टोरेशन चाह रहे हैं और वहाँ की जो डिक्टेटोरियल रजीम है वो ऐसा बर्दाश्त नहीं कर रही। इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ को भी बहुत कंसर्न है। देखते हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ के दबाव पर कब वहाँ की जो फ़ौजी जनता है आते हुए जुल्म का सिलसिला बंद करती है। ये इस वक्त बहुत ही बेचैन कर देने वाली सूरत हाल है म्यांमार से। आखिर में हम पाकिस्तान की एक अहम ब्रेकिंग न्यूज़ आप तक पहुंचाते हैं। पाकिस्तान में सेनेट के बाई इलेक्शन में एक बहुत ही बड़ा अपसेट हुआ है इमरान खान की पार्टी को और उनके सेनेटर जो इलेक्शन लड़ रहे थे अब्दुल हफीज़ पीरज़ादा, वो मिनिस्टर भी थे, वो अपनी सीट खो चुके हैं और उनकी जगह पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी जीतने में कामयाब हो गए। ये एक बहुत बड़ा अपसेट है इसलिए कि हुक्मरान जमात को यानी पीटीआई को ये बहुत उम्मीद थी, इमरान खान को बहुत उम्मीद थी कि उनकी आ, जो कोलिशन सरकार है उनके पास इतने वोट हैं कि वो अपनी सीट मेंटेन रखेंगे, लेकिन वो मेंटेन नहीं रख सके। इसलिए उनको अब ये फ़िक्र है कि क्या उनके पास वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी है या नहीं है, चूँकि उनकी कोलिशन सरकार है। तो इमरान खान ने इलेक्शन हारने के बाद, यानी उनके जो बाई इलेक्शन था, उनके सेनेट की एक सीट जो आज उसका रिज़ल्ट आया, उसके हारने के फ़ौरन बाद कहा है कि मैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लूँगा। ये एक अच्छी बात है इमरान खान ने जो ये बात की है, मैं इसको ज़रूर अप्रिशिएट करता हूँ। ये एक डेमोक्रेसी की अच्छी स्पिरिट है। जब वो ये फील कर रहे हैं कि जो कोलिशन सरकार में उनकी जितनी सीटें बनती थी वो मिल मिला के भी उनके सेनेटर को नहीं जिता सकी, तो हो सकता है कि उनकी गवर्नमेंट ही गिर जाए। शायद वो तो मुमकिन ना हो, लेकिन वो एक डेमोक्रेटिक या पॉलिटिकल जेस्चर अच्छा दे रहे हैं, लेकिन ये उनके लिए एक सेटबैक है। और पाकिस्तान बहुत सारे चैलेंजेस से गुजर रहा है और मेरा ये ख्याल है कि अगर वहाँ पे डेमोक्रेसी चलती रहे, चाहे जैसी भी है, और उसकी स्पिरिट जैसी तैसी भी है, वो अगर मेंटेन रहे तो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें कुछ बेहतर हो सकती हैं, रीजन में पीस आ सकता है। लेकिन ये तो खैर जस्ट एक इंसिडेंट है, देखते हैं इसके बाद पाकिस्तान की जो टर्मॉइल्ड पॉलिटिक्स है उसमें क्या होता है। पाकिस्तान के अपोजिशन के लीडर तो कह रहे हैं कि हम अब पीटीआई की हुकूमत को गिराने में कामयाब हो जाएंगे। उनका ये हक है कि ये कहना, और इमरान खान का ये हक कि वो अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दोबारा लेंगे, ये उनका हक है और यही डेमोक्रेसी की जान होती है और इसी के रास्ते पे चलना चाहिए अपोजिशन को भी और गवर्नमेंट को भी। TAG TV पाकिस्तान के स्टूडियो में पाकिस्तान के सेनेट के इस बाई इलेक्शन के सिलसिला में एक रिपोर्ट तैयार हुई, वो हम आपके साथ शेयर करते हैं।
सेनेट इलेक्शन में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के मुश्तरका उम्मीदवार यूसुफ रजा गिलानी ने हुकूमती रुकन अब्दुल हफीज़ शेख को शिकस्त से दो चार कर दिया। अब्दुल हफीज़ शेख और यूसुफ रजा गिलानी के दरमियान मुकाबले को ही अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान सबसे बड़ा और अहम मुकाबला करार दिया जा रहा था। सेनेट की सैंतीस खाली नशिस्तों पर इंतखाबात के लिए पोलिंग पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बलियों में हुई।
Serial number thirteen.
पोलिंग का अमल सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक जारी रहा। कौमी असम्बली में रुकन असम्बली शफीक आराई ने पहला वोट, जबकि इसके बाद फैसल वावडा ने वोट डाला। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी अपना वोट डाला, जिन्होंने असम्बली हॉल में आमद के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तेहादी जमातों के अरकान कौमी असम्बली के साथ मुलाकात भी की।
Nafisa Khattak.
वफाकी दारुल हुकूमत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब्दुल हफीज़ शेख और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद यूसुफ रजा गिलानी जनरल नशिस्त पर इंतखाबात लड़ रहे थे, जबकि ख़वातीन के नशिस्त पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फौजिया अरशद और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की फरजाना कौसर मद्दे मुकाबिल आईं।
वोट दीजिए रहे
खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की बारह नशिस्तों के लिए पच्चीस उम्मीदवार, बलोचिस्तान से छब्बीस उम्मीदवार और सूबा सिंध से सत्रह उम्मीदवार मैदान में उतरे।
तीन सौ चौहत्तर वोट लिए हैं।
बहरहाल पाकिस्तान में इमरान खान की पार्टी के लिए ये एक धचका ज़रूर है, लेकिन इसके साथ साथ उनके लिए एक टेस्ट भी है और वहाँ की डेमोक्रेसी के लिए भी एक टेस्ट है कि वो इससे कैसे आगे गुजरते हैं। आज का बिला तकल्लुफ़ न्यूज़ तजज़िया देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे यूट्यूब के चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और आप हमें PayPal के राई और इसके साथ साथ आप हमारी वेबसाइट पे जाके TAG TV dot info या TAG TV South Asia dot com, हमारी दो वेबसाइट हैं, TAG TV dot info, TAG TV South Asia dot com, उन पर जाएंगे, डोनेट का बटन क्लिक कीजिए और वहाँ पे आप क्रेडिट कार्ड के ज़रिए भी हमें पे कर सकते हैं, आप हमें PayPal के ज़रिए भी पे कर सकते हैं और इसके साथ साथ पैट्रियन में भी आप हमें पैट्रोनाइज कर सकते हैं। आज का न्यूज़ एनालिसिस बिला तकल्लुफ़ में Tahir Gora के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.